यहाँ पर एक क्वेश्चन है, which of the following compounds, नीचे जो कंपाउंड्स दे रखे हैं A B C D, will be most easily attacked, इनमें से कौन सबसे आसानी से अटैक किया जाएगा बाय एन electrophile, है ना। सबसे पहले तो हम ये समझेंगे कि electrophile होता क्या है, ठीक है। Electrophile ऐसे आयंस होते हैं, एलिमेंट होते हैं या मॉलिक्यूल होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। यानी हम इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि ये क्या होते हैं, कार्बोकैटायन भी हो सकते हैं और लुईस एसिड भी हो सकते हैं, क्योंकि लुईस एसिड्स ये भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। तो चूँकि इनके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है तो अगर ये रिंग पे अटैक करेंगे या कहीं पे भी किसी कंपाउंड पे, मॉलिक्यूल पे अटैक करेंगे तो ऐसी जगह अटैक करते हैं ये कि जहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर सकें, प्राप्त कर सकें, क्योंकि इनके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है तो ये ऐसी जगह पर अटैक करते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज़्यादा हो। तो इस बेसिस पर हम ये देखेंगे कि हमारे सामने ये चार ऑप्शंस हैं, इनमें रिंग पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो है, इनके साथ जो अटैच होने वाले ग्रुप हैं, जैसे जो है ओ एच ग्रुप है, क्लोरीन है और हमारा मेथिल ग्रुप है, है ना, एल्किल। तो ये इनमें से कौन रिंग पर डेंसिटी बढ़ा रहा है, उस बेसिस पर जो है यहाँ पर ये electrophile बहुत आसानी से वहाँ पर अटैक करेगा जहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही होगी। तो यहाँ पर आंसर होगा ए। ये किस तरह से होगा आइए हम देखते हैं। सबसे पहले हम हमारे ऑप्शन ए की बात करेंगे, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए में क्या है, एक तो रिंग है, है ना, बेंजीन रिंग है और इससे हमारा OH ग्रुप अटैच है। जब भी बेंजीन रिंग से OH ग्रुप अटैच होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, फिनॉल। तो हम जानते हैं यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर क्या होते हैं, दो लोन पेयर्स होते हैं, एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म। और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर, अ, डबल बॉन्ड है, उसके बाद फिर क्या है, एक सिंगल बॉन्ड है और ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, दो लोन पेयर्स हैं। तो हमारे रूल्स से हम जानते हैं कि जो लोन पेयर होता है उसको हम डबल बॉन्ड मानते हैं। क्या मानते हैं, डबल बॉन्ड। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर कंजुगेटेड सिस्टम बन गया, एक संयुग्मित पद्धति यहाँ पे बन गई, यानी कैसी, एक डबल बॉन्ड फिर एक सिंगल बॉन्ड और लोन पेयर की वजह से एक डबल बॉन्ड, यानी डबल सिंगल डबल। जब भी डबल सिंगल डबल इस तरह से अल्टरनेट डबल बॉन्ड हो, है ना, तो यहाँ पे क्या होता है, मेसोमेरिक इफेक्ट वर्क करता है, ठीक है।
इस मेसोमेरिक इफेक्ट की वजह से क्या होता है, ऑक्सीजन का लोन पेयर क्या होता है, यहाँ से इस सिंगल बॉन्ड पर डल जाता है, ठीक है। ये सिंगल बॉन्ड नेक्स्ट कंडीशन में क्या होता है, इस लोन पेयर की वजह से क्या होता है, यहाँ पर ये डबल बॉन्ड हो जाता है और यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन की कमी हुई तो ऑक्सीजन पे क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। अब चूँकि यहाँ पर वैलेंसी गड़बड़ हो गई, फाइव बॉन्ड्स हो गए, है ना, यहाँ के कार्बन में कितने, इसके आसपास फाइव बॉन्ड्स हो गए, वैलेंसी गड़बड़ हो गई, तो ये बॉन्ड क्या होता है, उठ के यहाँ पर चले जाता है। फिर नेक्स्ट कंडीशन में ये जो यहाँ पर कार्बन एटम है, इसका जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस, ये क्या करता है, इसको अट्रैक्ट करता है, तो ये यहाँ डल जाता है। नेक्स्ट कंडीशन में इस तरह से जो है यहाँ का बॉन्ड ख़त्म होके यहाँ पे डबल बॉन्ड, फिर यहाँ की वैलेंसी गड़बड़ हो जाती है। इस तरह से क्या होता है, ये जो इलेक्ट्रॉन होता है पाई इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं अंदर, ये पूरी रिंग में डीलोकलाइज हो जाते हैं, है ना, पूरी रिंग में, क्योंकि अगले कार्बन का न्यूक्लियस फिर इसको अट्रैक्ट करता है, फिर अगला कार्बन। तो इस तरह से अगर हम देखें तो बारी बारी से क्या होता है, तीन जगह पर, कहाँ पर, एक तो यहाँ पर, एक यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाती है और एक यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाती है। इस प्लस मेसोमेरिक इफेक्ट की वजह से, जैसा कि हमने देखा यहाँ पर मेसोमेरिक इफेक्ट वर्क करता है, जिसकी वजह से रिंग की तरफ इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं और रिंग में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कहाँ पर बढ़ जाती है, ऑर्थो, ये पोजीशन क्या कहलाती है, ऑर्थो, ये पोजीशन कहलाती पेरा, और ये पोजीशन जो है ऑर्थो के सामने ऑर्थो डैश, ठीक है। तो यहाँ पर जो है, और अगर हम नंबरिंग से देखेंगे तो फंक्शनल ग्रुप के पास वाला कार्बन वन, ये टू, थ्री, फोर, फाइव और ये छठा कार्बन होता है ना, सिक्स्थ कार्बन। तो यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं तो O H group, hydroxide group क्या कर रहा है, बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कहाँ पर, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर बढ़ा रहा है। यानी अगर electrophile होगा तो जैसा हमने कहा electrophile इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, तो ये कहाँ कहाँ अटैक करेगा, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर ये अटैक करेगा, ठीक है ना। ये जब भी अटैक करेगा तो ऑर्थो और पैरा कंडीशन पे, है ना, पैरा पोजीशन पर ये अटैक करेगा, यानी इसका अटैक करना आसान हो रहा है किसमें, हमारे ऑप्शन ए में। अब हम ऑप्शन बी को चेक करेंगे, हमारा ऑप्शन ए तो हमारा आंसर है ही, हमें पता है। अब यहाँ पर अगर हम ऑप्शन बी चेक करें ऑप्शन बी में भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी क्या है, डबल सिंगल और डबल जो है कंजुगेटेड सिस्टम है, मेसोमेरिक इफेक्ट यहाँ वर्क कर सकता है। तो यहाँ पर भी वही होता है और यहाँ पर जो है ऑर्थो पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाती है। लेकिन यहाँ पर एक काम ये हो जाता है, लेकिन अगर हम यहाँ पर इंडक्टिव इफेक्ट की बात करें तो प्रेरणिक प्रभाव की इंडक्टिव इफेक्ट में क्लोरीन का जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है वो माइनस आई होता है, यानी इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग इंडक्टिव इफेक्ट होता है, इलेक्ट्रॉन आकर्षी प्रेरणिक प्रभाव, जो कि Cl में ज़्यादा होता है OH की तुलना में, है ना। हाइड्रोक्साइड की तुलना में क्लोरीन का माइनस इंडक्टिव इफेक्ट ज़्यादा होता है। तो ये क्या करता है कि Cl inductive effect minus inductive effect की वजह से इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचना भी शुरू कर देता है। प्लस मेसोमेरिक इफेक्ट तो इसको हेल्प करता है electrophile को अटैक करने में, लेकिन जो Cl होता है इसका माइनस इंडक्टिव इफेक्ट OH से ज़्यादा होता है। तो OH में ये ज़्यादा वर्क नहीं कर पाता है, तो ये इसकी डेंसिटी बढ़ा देता है रिंग पे। लेकिन क्लोरीन में प्लस मेसोमेरिक इफेक्ट से डेंसिटी बढ़ती तो है, लेकिन माइनस इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से ये क्या करता है, रिंग को डीएक्टिवेट करता है। किसके कंपैरिजन में? ए के, फिनॉल के कंपैरिजन में। तो ये क्या होता है, इस पर electrophile का अटैक किसके, ए की तुलना में कम होता है, इसका ग्रेटर होता है। ठीक है, अब हम हमारा ऑप्शन सी चेक करेंगे। ऑप्शन सी बहुत सिंपल है, हम जानते हैं बेंजीन रिंग पर पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, डिलोकलाइज होते रहते हैं, यानी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज़्यादा होती है। ठीक है, यानी अगर हम देखें तो ए पर electrophile सबसे जल्दी अटैक करेगा क्योंकि यहाँ पर डेंसिटी बढ़ रही है OH की वजह से। बी वाले ऑप्शन में Cl बढ़ा तो रहा था, लेकिन Cl के माइनस इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से ये खींच भी रहा है इलेक्ट्रॉन, यानी डेंसिटी कम भी कर रहा है, डीएक्टिवेट भी कर रहा है रिंग को। लेकिन सी में कोई भी ऐसा ग्रुप अटैच नहीं है जो बढ़ा रहा है या डेंसिटी को कम कर रहा है। लेकिन हम जानते हैं बेंजीन के पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इस पर भी जो है electrophile का अटैक अच्छे से होगा, लेकिन ए से कम, फिनॉल से कम। अब अगर हम डी ऑप्शन की बात करें, हमारा डी ऑप्शन क्या है, टॉल्यूइन है, बी हमारा क्लोरोबेंजीन था। तो यहाँ पर क्या होगा, कोई भी मेसोमेरिक इफेक्ट वाली कंडीशन तो है नहीं, अल्टरनेट डबल बॉन्ड नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर। लेकिन जो सी एच थ्री ग्रुप होता है, हम जानते हैं ये क्या होता है, प्लस इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है, यानी इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी प्रभाव, वो इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी प्रभाव या पॉजिटिव प्रेरणिक प्रभाव, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है, जिससे इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, ये अपने से दूर करता है। तो ये इलेक्ट्रॉन को रिंग की तरफ धकाएगा।
सी एच थ्री ग्रुप है ना, मेथिल ग्रुप, तो जिससे रिंग में इलेक्ट्रॉन्स की जो है अधिकता होगी, इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी रिंग की तरफ बढ़ेगी। तो यहाँ पर अगर हम चारों ऑप्शंस जो हमने देखे हैं, अगर इनको अगर आपस में हम कंपैरिजन करें तो सबसे अच्छा जो है क्या होगा, electrophile का अटैक किसमें होगा, ए ऑप्शन में होगा, फिनॉल में। डी को हमने देखा तो इसमें क्या है, सी एच थ्री ग्रुप है जो पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है।
ये इफेक्ट मेसोमेरिक इफेक्ट से वीक होता है जो फिनॉल में है।
तो सेकंड पोजीशन पे क्या आ जाएगा, डी हमारा टॉलुइन हो जाएगा। और जो है, अ, सी ऑप्शन जिसमें कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं है, लेकिन हम जानते हैं ना बढ़ाने वाला ना घटाने वाला इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की जो है डेंसिटी बेंजीन में बहुत अच्छी होती है, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा फिर ऑप्शन सी हो जाएगा electrophile के अटैक में तीसरे पोजीशन पे। और बी चूँकि यहाँ पर ऐसा ग्रुप अटैच है जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी तो बढ़ा रहा था, है ना, प्लस मेसोमेरिक इफेक्ट से, लेकिन माइनस इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से रिंग को डीएक्टिवेट भी कर रहा था, उससे इलेक्ट्रॉन्स को खींच भी रहा था। यानी यहाँ पर सबसे जो बैड, सबसे बुरा जो है electrophile का अटैक वो किसमें होगा, क्लोरो बेंजीन, बी ऑप्शन में होगा। तो यहाँ पर हमारा सीरीज़ अगर पूछी जाए तो ये हो जाएगी, और नहीं तो हमारा आंसर ए यहाँ पर फिनॉल होगा, जिस पर इलेक्ट्रॉन का अटैक सबसे आसानी से होगा, मोस्ट इजीली होगा। Thanks for watching.